friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। foodlifeprocess में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए आज मैं आपके साथ टेस्टी से हलवे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत ही दानेदार हैं। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। halwa बनाने के लिए ना सबसे पहले हम कढ़ाई चढ़ाकर उसे गर्म कर लेंगे। जैसे ही हमारा कढ़ाई गर्म हो जाएगा तो उसमें हम दो बड़े चम्मच देसी घी डाल के उसे गर्म करेंगे। halwa हमेशा देसी घी में ही बनाइएगा या घी में ही, तो उससे ज़्यादा इसका टेस्ट और बढ़कर आता है। जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाएगा तो इसमें ना हम कटे हुए अपने थोड़े से dry fruits वो फ्राई कर लेंगे डाल के। dry fruits में आप कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी पसंद का। मैंने इसमें थोड़े से नारियल और
काजू और बादाम का इस्तेमाल किया है। जब भी dry fruits आप डालेंगे ना तो उसका गैस का फ्लेम ना एकदम लो कर दीजिएगा फ्राई करते वक्त। और इसे ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, हमें बस दो मिनट के लिए भूनना है। उसी में इसका अच्छा सा कलर आ जाएगा, चेंज होने लगेगा। और जैसे इसका कलर चेंज होने लगे ना तो इसे फटाक से निकाल लीजिएगा, वरना आपके dry fruits ना बहुत जल्दी जल जाएंगे। तो याद रखिएगा, dry fruits को फ्राई करने के लिए ना हमेशा लो फ्लेम का इस्तेमाल कीजिएगा। गैस का फ्लेम हमेशा लो फ्लेम रखिएगा, उसी टाइम आप dry fruits को फ्राई कीजिएगा। तो चलिए हमारे dry fruits fry हो चुके हैं, भुना चुके हैं, तो अब हम उसे निकाल लेते हैं।
फ्रूट्स को निकालने के बाद ना हम इसी घी का इस्तेमाल करेंगे, हम घी इसमें एक्स्ट्रा ऐड नहीं करेंगे। और इसी घी में ना हम एक कटोरी सूजी डालेंगे। मैंने बारीक वाली सूजी इस्तेमाल की है। आपके पास अगर बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप मोटे दाने वाली सूजी को मिक्सी में एक बार ग्राइंड कर लीजिएगा तो वो बारीक हो जाएगी। और सूजी डालने के बाद ना इसे हम मीडियम फ्लेम करके, मीडियम टू स्लो फ्लेम करते हुए ना इसे लगातार चलाते हुए हमें भून लेना है। सूजी को हमेशा मीडियम टू स्लो फ्लेम पर ही भूनिएगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे भूनते हैं ना तो ये मैंने बारीक वाली सूजी इस्तेमाल की है, ये बहुत जल्दी ही जल जाएगी तो और भुनाएगी भी नहीं, बस जल जाएगी। तो इसलिए ना हमेशा इसे मीडियम टू स्लो फ्लेम पे ही भूनिएगा। सूजी भूनते वक्त ना एक बात का ध्यान रखिएगा कि ना इसका कलर कई बार बहुत जल्दी चेंज होने लगता है और हम लोग को लगता है ना कि हमारी सूजी भुना चुकी है, जबकि सूजी भुनाने में कम से कम 10 से 15 मिनट लगेगा आपको मीडियम टू स्लो फ्लेम करते हुए। तो देखिए हमारी सूजी का ना कलर चेंज हो चुका है। अब मैं आपको एक बात बता रही हूँ, ख़ास ट्रिक बता रही हूँ कि आपको ना कभी भी हलवे के लिए ना अलग से चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसी टाइम ना हम क्या करेंगे, एक कटोरी ना, एक से आधी कटोरी मैंने चीनी इसी टाइम अभी मैं इसमें डाल दूँगी। अगर इस तरीके से आप चीनी डालकर सूजी में भून लेंगे ना तो आपको अलग से चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और चीनी बहुत ही अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगा और इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आपके हलवे में आएगा। अब हमारी चीनी भी लगभग भुना चुका है, इसे ज़्यादा देर तक नहीं भुनेंगे। अब हम इसमें ना एक डेढ़ गिलास के करीब दूध डालेंगे। पहले हम एक गिलास दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम ना एकदम लो रखेंगे हलवे के के लिए। मिक्स करने के बाद अब हम जैसे इसमें थोड़ा सा उबाल आने लगेगा, हम आधा गिलास दूध और डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हलवे में दूध ना बहुत जल्दी ऑब्जर्व करेगा, इसलिए गैस का फ्लेम एकदम लो रखिएगा और इसे लगातार चलाते चलाते रहिएगा ताकि आपका हलवा ना एकदम बहुत जल्दी ड्राई ना हो जाए। ना जैसे ही इसमें थोड़ा सा उबाल आने लग जाएगा ना तो अब हम इसमें ना, ना आधा चम्मच के करीब इलायची पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं है तो आप इलायची दो से तीन इलायची के ना दाने निकाल कर वो क्रश करके वो डाल दीजिए। आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी आ रही है और ये लगातार चलाते हुए मैं इसे मिक्स करती जा रही हूँ। अब हम इसमें ना अपने फ्राई किए हुए ना dry fruits वो डाल देंगे। इस तरीके से। अब इस ये जो फ्राई किए हुए dry fruits है ना, इसका अगर हलवे में इस तरीके से आप फ्राई कर किए हुए dry fruits डालते हैं तो उसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। मैंने इसमें ना किशमिश भी डाला है, आप चाहें तो ऐड कीजिए, नहीं चाहते हैं तो मत कीजिएगा। इसको कभी भी फ्राई मत कीजिएगा, इसे इसी तरीके से डाल दीजिएगा और इसे मिक्स कर दीजिएगा। हमारा हलवा बनकर पूरी तरीके से रेडी है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी लग रही है। और ये जैसे ही हम गैस बंद करेंगे ना, ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाएगा, एकदम दानेदार दिखेगा। तो हम गैस बंद कर रहे हैं और अब हम इसमें एक चम्मच के करीब देसी घी ऊपर से ऐड करेंगे। इससे क्या होगा ना, इसका टेक्सचर और इसका फ्लेवर ना और बढ़कर आएगा। तो हमारा हलवा बनके बिल्कुल रेडी है सर्विंग के लिए। मैं एक बार मिक्स कर देती हूँ। तो चलिए अब हम इसे सर्व करने चलते हैं। नवरात्रि चल रहे हैं तो अष्टमी नवमी के प्रसाद में भी हलवा हम सर्व करते हैं, देते हैं। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो सबको बहुत पसंद आने वाला है आपका हलवा सूजी का, और बहुत ही दानेदार टेक्सचर में बनता है जो कि बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए। आपके साथ मैं ये इतना टेस्टी हलवा, sujikahalwa बना के मैंने शेयर किया है। आप ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी रेसिपी। मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना ज़्यादा दानेदार है। देख सकते हैं मैं आपको अपने हाथों में लेके दिखा रही हूँ ये कितना ज़्यादा दानेदार है। एकदम टेक्सचर इसका ना बहुत ही ज़्यादा दानेदार है और बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Bye bye.